नमस्कार मित्रो हमारे चैनल में आप सभी क्या एक बार फिर्षे स्वागत है आज की इस वीडियो में हम जानेंगे पुराने बिलाउस का नाप कैसे लेते हैं पुराने बिलाउस का नाप कैसे लिया जाता है और उससे बिलाउस कटिंग कैसे करते हैं वही आज की इस वीडिय यह था कि हमको इस तरह का जानकारी बताएं तो आज की इस वीडियो में हम वही जानने वाले हैं जैसा कि आप देख सकते हैं यह फ्रेंट है बेकशाइड में होता है यानि अब इसको अगर आपको इसकी लंबाई लेना है तो इसको इस तरह से फोल कर लिए अपने और आप द साड़े 12 इंच तो इसकी लंबाई इस तरह से लेते हैं और इसकी जो फ्रेंट है अब फ्रेंट की चोड़ाई हम यहां से लेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं यह साड़े साथ है ठीक अब इस तरह से आप इसको बेकशाइड से राप सकते हैं अस्तिन की लंबाई हमेशा है अई सप्धोर से लेना चाहिए जैसा कि यह आजा, और आर्म होल मैं इस तरह से एसा मिला लेना चाहिए किक फुरान वाल अ बलाइस के आर्म होल मैं कि इसाधि ची आ रहा एंगा है अईसा सीध courtesy करेंगे तो अब जाएगा इसको तो इसलिए इसको measurement को हलका सा इसको इस तरह से राउंड घुमाएं और राउंड घुमा करके आप इसका measurement ले सकते हैं और ब्लाव जब आपका तयार हो जाए एक बार इसको फिर से यहां से नाप यहां से उठाना लेना चाहिए नाप चाहिए फिर यहां से इसको जो साइड का है अगर गला आपका ऊपर छोटा है तो आप गले के साइड से ले सकते हैं नहीं तो अधरवाई इसको यहां से ले सकते हैं पूरा देख लिए विलाज का पूरा जो चेस्ट है वो कितना रहा है 32 आ रहा है तो इस तरह से आप इस प् तो नहां में उसी दाज कार सकते हैं जर्ण का गला कितना इस तरह से आपना चाहिए जैसा कि आप देख सकते हैं यह चाहिए जब आप निस만 लगाएंगे तो आप रौंड भूमाएंगे इस तरह से गले-कनाप हो जाएगा तो यह थी पुराने बा मीराच के नाप लेने की जानकारी तो आप